नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आप ये सब भली बाती तो जानते ही हैं दोस्तों कि 10 October से शारदीय नवरात्रि प्रारंभ हो रहे हैं और 19 October को उनका समापन हो जाएगा। दोस्तों, नवरात्रि की पूरी पूजा विधि, घट स्थापना, शुभ मुहूर्त आप मेरे पिछले वीडियो में देखकर जान सकते हैं। उसमें मैंने पूरी विस्तृत जानकारी आपको दे रखी है और भूल करके भी नवरात्रि पर हमें कौन से ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए वह भी जानकारी मैंने आपको पिछले वीडियो में दे दी है। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग जानकारी देने जा रही हूं कि शारदीय नवरात्रि जब प्रारंभ होंगे तो आप अपने घर पर कौन सी ऐसी अद्भुत चीज घर लेकर आवें ताकि माता लक्ष्मी की आपके ऊपर अपार कृपा बनी रहे और आपके परिवार के ऊपर माँ दुर्गा का आशीर्वाद बना रहे, ताकि आपके जीवन में यदि कोई भी समस्या आ रही हो तो उससे आप निजात पा सके। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में कुछ विशेष तिथियां, कुछ विशेष पर्व इसीलिए आते हैं कि ताकि हम कुछ ऐसे विशेष उपाय कर सकें और कुछ ऐसी विशेष सामग्री यदि हम खरीदते हैं तो हमारे जीवन में उन समस्याओं से निजात होता है जिससे हम जूझ रहे हैं दोस्तों, क्योंकि समस्याएं तो हर किसी के इंसान के जीवन में अवश्य होती है। कोई संतान से परेशान है तो कोई आर्थिक स्थिति से परेशान है, कोई अपने शरीर से परेशान है तो कोई जॉब से परेशान है। परेशानियां तो सभी इंसानों के जीवन का एक अद्भुत अंग हम समझ सकते हैं। कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसके जीवन में कोई परेशानी नहीं हो। किसी को किसी तरीके का सुख है तो किसी को किसी तरीके का दुख है। तो हमारे जीवन में पर्व इसीलिए आते हैं कि हम छोटे-छोटे उपाय कर सकें और हमारे जीवन में आने वाली समस्याओं से हम निजात पा सके। दोस्तों, तो नवरात्रि पर आप कौन सी ऐसी विशेष सामग्री खरीद कर अपने घर पर लाएं ताकि वास्तु के अनुसार भी वह आपके लिए शुभदायक सिद्ध हो सके और आपके ऊपर माता लक्ष्मी की अपार कृपा बरस सके। दोस्तों, हिंदू धर्म में शारदीय नवरात्र को सबसे बड़ा नवरात्र माना जाता है दोस्तों, और इसमें माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। तो सबसे प्रथम चीज आप घर पर क्या लेकर आएंगे दोस्तों? यदि आप अपने घर पर नवरात्रि की स्थापना करते हैं, घट स्थापना करते हैं, तो आप लक्ष्मी जी को अर्थात माँ के स्वरूप की जिसकी भी आप पूजा अर्चना करते हैं उस पर कमल का फूल अवश्य चढ़ाए दोस्तों। यानी कि कहने का मतलब है कि आप अपने घर पर कमल का फूल खरीदकर अवश्य लाए। यदि आप फूल नहीं खरीद सकते हैं रोज रोज तो आप उससे संबंधित चित्र भी घर पर लेकर आएंगे और माता लक्ष्मी के सामने उनको लगाएंगे या उनकी दीवार पर जहां पर आपने घट स्थापना करी है उसके समक्ष यदि कमल के फूल का चित्र भी लगाएंगे तो इससे देवी लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर सदा बनी रहेगी दोस्तों। तो आप अपने घर पर कमल का फूल अवश्य चढ़ाएं माता लक्ष्मी को।
जिससे आपको आर्थिक परेशानियां यदि आपके जीवन में हो रही है तो उससे आपको निजात अवश्य प्राप्त होगा। इसके अलावा दूसरी चीज है, यदि आप सामर्थ्य रखते हैं तो आप कोई सोने का या फिर चांदी का सिक्का भी यदि खरीद कर लाएंगे जिस पर माता लक्ष्मी की और भगवान गणेश जी का चित्र बना हुआ हो तो यह भी आपके लिए शुभदायक सिद्ध हो सकता है। उसको पूजा स्थान पर रखकर आप 9 दिनों तक पूजा रख, पूजा करें उस सिक्के की और उसके बाद आप अपनी तिजोरी पर जहां पर भी आप अपना धन रखते हैं उस स्थान पर रखेंगे तो आपको आर्थिक हानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपके घर के ऊपर माता लक्ष्मी की अपार कृपा बरसेगी। दोस्तों, वैसे तो दिवाली पूजन पर सोने या चांदी के सिक्के का खरीदने का अच्छा शुभ मुहूर्त माना जाता है, लेकिन नवरात्रि के दिनों में भी यदि आप सोने या चांदी का सिक्का खरीद कर घर पर लाएंगे तो यह भी आपके लिए शुभ रहेगा। दोस्तों, इसके बाद यदि आप खरीदना चाहें तो तीसरी अद्भुत चीज है कि आप देवी लक्ष्मी का ऐसा चित्र अपने घर पर लाएं जो कि कमल पर विराजमान हो और उसके साथ हाथों में से धन की वर्षा होती है। यह ऐसा प्रतीक चित्र होता है जिससे हम ये महसूस करते हैं कि हमारी आर्थिक स्थितियों में सुधार होगा और हमारे ऊपर माता लक्ष्मी की अपार कृपा बरसेगी। तो आप यदि घट स्थापना करते हैं तो ऐसे चित्र को अपने वहां पर पूजा स्थल पर लगाएंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। इसके अलावा यदि नवरात्रि के दिनों में आप एक मोर पंख भी लाकर अपने पूजा स्थल पर रखेंगे तो इससे भी आपको मां सरस्वती का अद्भुत आशीर्वाद प्राप्त होगा और विद्यार्थियों के लिए तो बहुत ही अधिक अच्छा यह सिद्ध हो सकता है। दोस्तों, जो जातक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और जो बच्चे विद्यार्थी हैं अर्थात जो पढ़ाई करते हैं उन्हें अपने स्टडी रूम में मोर पंख तो अवश्य ही रखना चाहिए, जिससे माता सरस्वती की आपके ऊपर अपार कृपा रहती है और आपका पढ़ाई में मन भी लगता है और आप अपने जीवन में सक्सेस भी हो सकते हैं। दोस्तों, इसलिए नवरात्रि के पक्ष पर आप मोर पंख खरीद कर लेकर आए और उसे पूजा स्थल पर रखें, 9 दिनों तक उसकी पूजा करें, उसके बाद विद्यार्थियों के कमरों में इस पंख को रख देंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक लाभदायक सिद्ध हो सकता है। दोस्तों, इसके अलावा गृहिणी भी अपना 16 श्रृंगार का जो सामान होता है वह भी नवरात्रि के दिनों में खरीद कर पूजा स्थल पर उनको रखेंगे, 9 दिनों तक उनकी पूजा करी जाएगी और उसके बाद उन 16 श्रृंगार को आप किसी सुहागिन स्त्रियों को बांट देंगे तो इससे भी माँ दुर्गा की कृपा आपके घर के ऊपर सदा बरसती रहेगी दोस्तों, और उनका आशीर्वाद आपके घर के ऊपर सदा रहेगा। आपके जीवन में यदि दाम्पत्य सुख नहीं है, आपके दाम्पत्य सुख में बहुत अधिक कलह है, तो यह उपाय तो आप अवश्य करें दोस्तों। 16 श्रृंगार का सामान आप खरीद कर लाएं और उसे सुहागन स्त्रियों को बांटेंगे तो यह नवरात्रि आपके लिए बहुत अधिक खुशनुमा सिद्ध हो सकते हैं दोस्तों।
इसके अलावा आप जब अपने नवरात्र की स्थापना करते हैं तो अपने मुख्य द्वार पर आप रोज रोली से स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं तो यह भी बहुत अधिक अच्छा रहेगा। और एक गणेश जी की प्रतिमा लाकर भी आप लगाएंगे तो ये भी आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। यदि आपके घर में वास्तु दोष है तो उससे आपको मुक्ति की प्राप्ति होगी दोस्तों। और आप अपने मुख्य द्वार पर आम के या फिर अशोक के पत्तों की बांदरवाल बनाकर लगाएंगे तो इससे आपके घर में नेगेटिव एनर्जी का नाश होगा। और जहां पर आपने पूजा की स्थापना करी है, घट स्थापना करी है, उस कम, कमरे के द्वार पर भी आप अशोक के पत्ते या फिर आम के पत्ते की बांदरवाल लगाएंगे तो आपके घर में नेगेटिव एनर्जी का यदि वास है तो उससे आपको मुक्ति प्राप्त होगी दोस्तों। ये बहुत ही मैंने छोटे-छोटे उपाय आपको बताए हैं, बहुत ही सिंपल उपाय हैं। इनमें से यदि आप एक दो उपाय भी करेंगे तो यह नवरात्रि भी आपके लिए बहुत अधिक अच्छे सिद्ध हो सकते हैं दोस्तों। नवरात्रि की स्थापना करने से पहले आप वास्तु का भी ध्यान रखेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। जिस भी कमरे में आप यदि घट स्थापना कर रहे हैं तो ईशान कोण में माता लक्ष्मी या फिर दुर्गा की स्थापना करेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। ईशान कोण का मतलब है उत्तर और पूर्व की दिशा का जो कोना होता है, उस कोने के अंतर्गत आप स्थापना करेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। नवरात्रि में कुछ लोग अपने घर पर लगे ध्वजा को भी बदलते हैं, मगर इस बार आप उसे बदलते हैं तो उसकी दिशा का भी आप ध्यान रखें। घर की छत पर उत्तर पश्चिम के कोने पर ही इसे आप लगाएंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक लाभदायक सिद्ध हो सकता है ये। यहाँ पर भी आपने घट स्थापना करी है, उसे बहुत ही साफ सुथरा रखेंगे, बहुत ही अच्छा रखेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा ये है। ये थी छोटी सी जानकारी कि आप शारदीय नवरात्रि पर कौन सी ऐसी अद्भुत चीजें खरीद कर लाए ताकि माता दुर्गा की आपके ऊपर असीम कृपा बनी रहे, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके घर के ऊपर बना रहे। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करना ना भूलें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर करेंगे तो आपके जीवन के लिए भी बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों, क्योंकि आप भी माध्यम बन सकते हैं किसी को ज्ञान देने का। और आप कमेंट्स के द्वारा प्लीज मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर ला सकूं दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.